Hello friends, welcome back to the QRIOCTYBOX. Now in the last lecture we have completed extra widening. अब हम इस लेक्चर में देखेंगे कि ट्रांजिशन कर्व कैसे प्रोवाइड करती है और क्या होता है ट्रांजिशन कर्व। तो चलो स्टार्ट करते हैं without any further due transition curve. Okay, ठीक। तो देखो मैं बता रहा हूं कि मान लो एक स्ट्रेट रोड है कुछ इस तरीके से, ओके, और आप यहाँ पर इस व्हीकल में बैठकर मूव कर रहे हो। ये कोई कार है और इसमें आप बैठे हो और मूव कर रहे हो कुछ 120 के स्पीड में, ठीक है। और रोड कैसी है? पूरी स्ट्रेट है, ठीक। अब क्या होगा, इस स्ट्रेट रोड में एकदम से कुछ कर्व आ जाएगा ऐसे। जब कर्व आएगा इस पॉइंट पर और आप मूव कर रहे हो 120 किलोमीटर पर आवर के स्पीड में, तो यहां जब आओगे क्या होगा, यहां पर मान क्या होता है, जब इस स्ट्रेट रोड पर आप मूव कर रहे हो तो स्ट्रेट रोड की जो रेडियस होती है वो कितनी होती है? इनफाइनाइट होती है। और सेंट्रीफ्यूगल फोर्स क्या होता है? mv² by r, ठीक। तो इस जब स्ट्रेट रोड पर आप मूव कर रहे थे तब जो सेंट्रीफ्यूगल फोर्स था वो कितना था? mv² by infinite, so it is equal to 0। तब तो कोई दिक्कत नहीं थी। बट जब इस पॉइंट पर आप आओगे, यहाँ पर कर्व स्टार्ट हो रही है, सर्कुलर कर्व, तो इस पॉइंट पर जो रेडियस होगी वो कितनी होगी? r के बराबर होगी, है ना। तो जब रेडियस r हो जाएगी तो यहाँ पर centrifugal force mv² by r हो जाएगा, है ना। तो इस पॉइंट पर जब आप आओगे तो आप पर एक फोर्स लगेगा इस तरीके से, वो फोर्स होगा सेंट्रीफ्यूगल फोर्स, एकदम से लगेगा और एकदम से जब लगेगा तो उसकी वजह से आपकी व्हीकल ओवरटर्न कर जाएगी। इसका इफेक्ट इतना होगा कि वो आपकी व्हीकल को ओवरटर्न कर देगा। और वो इफेक्ट किसके रिस्पेक्ट में होगा? स्पीड के। स्पीड आपकी ज्यादा है तो वो इफेक्ट भी ज्यादा होगा, उसी झटके से आप बाहर फेंक दिए जाओगे उस लेन से, ठीक। क्या हम ये चाहते हैं कि यहाँ पर सडन कर्व आ जाए और हमारी व्हीकल जो है वो ओवरटर्न कर जाए? नहीं चाहते, नहीं चाहते ना। कोई अगर चाहता है तो वो एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी होगा, बट नहीं चाहते जनरली, ऐसी चीजें नहीं चाहते। तो क्या करना है, यहां पर हमें एक ऐसा सिस्टम प्रोवाइड करना है in between the straight curve and the circular curve कि वो सिस्टम की वजह से वो सेंट्रीफ्यूगल फोर्स का इफेक्ट कम हो जाए। क्लियर? तो वो सिस्टम है ट्रांजिशन कर्व। क्या है वो? Transition curve. Clear? तो ट्रांजिशन कर्व क्या है? Transition curve, it is that curve which is generally provided, it is generally provided between the straight curve and circular curve. किन किन के बीच में प्रोवाइड किया जाता है? Circular curve and straight curve. ठीक, अब मैं क्या करूंगा, इसमें ट्रांजिशन कर्व प्रोवाइड कर देता हूं। ये आप आ रहे थे स्ट्रेट रोड पर मूव करते हुए, मैंने यहाँ से यहाँ तक एक ट्रांजिशन कर्व प्रोवाइड कर दी, यहाँ से लेके यहाँ तक, और इसके बाद आपका सर्कुलर कर्व स्टार्ट हो जाएगा इससे। ठीक ठीक, ओके। तो देखो यहाँ पर इस पॉइंट पर जो रेडियस है वो r है, बट इस पॉइंट पर स्ट्रेट कर्व है ना, यहाँ पर स्ट्रेट कर्व है मतलब स्ट्रेट रोड है, स्ट्रेट रोड पर रेडियस क्या होती है? इनफाइनाइट होती है। तो आप अगर ध्यान से देखोगे ये ट्रांजिशन कर्व है पूरा, क्लियर? तो इस ट्रांजिशन कर्व पर रेडियस डिक्रीज हो रही है, रिड्यूस होते हुए यहाँ पर r हो गई है। देखो यहाँ पर इनफाइनाइट थी, बहुत ज्यादा थी, अब यहाँ से कम होते होते वो r तक आ गई है। और ये पॉइंट कौन सा है? ये पॉइंट ऑफ सर्कुलर कर्व है जहां उसकी रेडियस r है। ठीक, समझ में आ गया कि along the transition curve radius always decreases. ठीक ठीक, तो देखो इसके ऑब्जेक्टिव्स देखते हैं हम ट्रांजिशन कर्व के। तो ट्रांजिशन कर्व हमने यहाँ पर क्यों प्रोवाइड करी है, ठीक। तो सबसे फर्स्ट जो ऑब्जेक्टिव्स है वो मैं बताना चाहूंगा। यहाँ पर देखो फर्स्ट ऑब्जेक्टिव समझते हैं। मैंने क्या कहा कि रेडियस जो होती है अलोंग the transition curve वो डिक्रीज होती है। तो जो सेंट्रीफ्यूगल फोर्स है वो क्या है? P is equals to mv square by r, है ना। तो इस पॉइंट पर जब आऊंगा मैं तो सेंट्रीफ्यूगल फोर्स जीरो होगा, और यहां पर आऊंगा तो यहां पर जो सेंट्रीफ्यूगल फोर्स होगा वो मैक्सिमम होगा, है ना। R के प्रोपोर्शन में वेरी कर रहा है ना। R अगर देखो, R अगर ज्यादा है तो सेंट्रीफ्यूगल फोर्स क्या होगा? कम होगा। P is inversely proportional to R है ना।
ठीक, अगर मेरी रेडियस ज्यादा है तो सेंट्रीफ्यूगल फोर्स क्या होगा, कम होगा। ठीक, तो यहाँ पर क्या है, रेडियस बहुत ज्यादा है तो सेंट्रीफ्यूगल फोर्स P 0 होगा। जैसे जैसे मैं आगे बढ़ूंगा वैसे वैसे सेंट्रीफ्यूगल फोर्स क्या होगा, इंक्रीज होता जाएगा, और जब यहाँ पर पहुंचेगा तो सेंट्रीफ्यूगल फोर्स किसके बराबर हो जाएगा, mv² by r। तो मैं ये कह सकता हूं कि ट्रांजिशन कर्व हम किसके लिए प्रोवाइड करते हैं, to introduce the centrifugal force gradually, centrifugal force gradually, gradually increase होगा, धीरे धीरे इंक्रीज होगा। इसकी वजह से क्या होगा, इसकी वजह से जो हमें जर्क मिल रहा था, यहाँ पर देखो फर्स्ट केस मैंने बताई थी, यहाँ पर जर्क की वजह से हमारी व्हीकल ओवरटर्न कर रही थी, तो वो जर्क अवॉइड हो जाएगा, सडन हमें हम पर फोर्स इफेक्ट नहीं करेगा। ठीक, तो मैं कह सकता हूं कि to introduce the centrifugal force gradually so that sudden jerk can be avoided, sudden jerk can be avoided. तो ये हो गया हमारा first objective of the transition curve. It is generally provided to introduce the centrifugal force gradually so that sudden jerk can be avoided. ठीक, ओके। अब नेक्स्ट ऑब्जेक्टिव्स देखते हैं। मैंने जब डेरिवेशन करवाया था सुपर एलिवेशन का, वहां पर एक इसका फॉर्मूला बताया था, वो क्या था, E plus F is equal to V square divided by 127R। That means मैं ये कह सकता हूं कि जो सुपर एलिवेशन है वो भी इनवर्सली प्रोपोर्शनल है रेडियस के, है कि नहीं? ठीक, तो जहां पर रेडियस ज्यादा होगा वहां पर एलिवेशन कम होगा, है ना। तो यहाँ पर क्या होगा, यहाँ पर भी एलिवेशन अपना जीरो होगा, मिनिमम वैल्यू तक होगा। देखो सुपर एलिवेशन कभी जीरो नहीं होता है रोड पर, वो जो मिनिमम वैल्यू होती है सुपर एलिवेशन की वो कैम्बर के बराबर होनी चाहिए। कैम्बर भी क्या है, एक स्लोप है, बता रखा है मैंने ये क्या है तो ठीक। तो जहां यहाँ पर देखो, यहाँ पर इनफाइनाइट है रेडियस, तो यहाँ पर ई कितना होगा, सुपर एलिवेशन वो मिनिमम होगा और वो किसके बराबर होगा, कैम्बर के। ठीक, जैसे जैसे मैं आगे बढ़ूंगा वैसे वैसे मेरा रेडियस तो डिक्रीज हो रहा है, रेडियस डिक्रीज हो रहा है जैसे जैसे मैं आगे बढ़ रहा हूं, बट सुपर एलिवेशन क्या होगा, इंक्रीज होगा। कैसे इंक्रीज होगा, ग्रेजुअली इंक्रीज होगा। ठीक, तो सेकंड ऑब्जेक्टिव यही है हमारा, to introduce the super elevation gradually, सुपर एलिवेशन ग्रेजुअली हमें इंट्रोड्यूस करना है, ग्रेजुअली प्रोवाइड करना है। इसकी वजह से जो सुपर एलिवेशन है ये ऐसे स्ट्रेट रोड है ये, है ना, देखो यहाँ हाथ को देखो मेरे, ये है स्ट्रेट रोड, यहाँ पर सुपर एलिवेशन कुछ भी नहीं है, पर जैसे जैसे आप कर्व पर, ट्रांजिशन कर्व पर आओगे वैसे वैसे ये सुपर एलिवेशन क्या होगा, बढ़ता जाएगा। देखो सुपर एलिवेशन क्या होगा, बढ़ता जाएगा ऑन the transition curve. और जब आप इस कर्व पर आ जाओगे, इस कर्व के पॉइंट पर आ जाओगे, तो इस कर्व पर आप लोगों ने सुपर एलिवेशन कैलकुलेट कर रखा है, वो कुछ वैल्यू होगी, तो उस वैल्यू पर ये पहुंच जाएगा। That means यहाँ पर पूरा सुपर एलिवेशन जो होगा इस कर्व पर वो फिर कांस्टेंट रहेगा। ठीक, सिर्फ चेंज कहां पर होगा, यहाँ पर इस रीजन में, ये जो ट्रांजिशन कर्व है यहाँ पर वो ग्रेजुअली इंक्रीज करेगा। इंक्रीज कहां तक करेगा, जितनी हमने कैलकुलेट करके इस कर्व के लिए प्रोवाइड कर रखी है, इस कर्व के लिए जितनी प्रोवाइड कर रखी है उतनी ये यहाँ पर आ जाएगी। ठीक ठीक, तो ये कुछ ऑब्जेक्टिव्स है ट्रांजिशन कर्व के। ठीक, ओके। जनरली जो इंडिया में ट्रांजिशन कर्व प्रोवाइड की जाती है वो स्पाइरल शेप की होती है। ठीक, तो जो preferable shape of the transition curve है वो है spiral. The spiral shape of the transition curve is generally provided in India. Clear? ठीक। अब अगर आप लोगों को ट्रांजिशन कर्व डिजाइन करनी है, डिजाइन करना है इसका मतलब क्या है? डिजाइन करना इसका मतलब है कि हमें लेंथ फाइंड आउट करनी है ट्रांजिशन कर्व की। अब आप कहोगे कि स्पाइरल तो कुछ इस तरीके से होता है, तो इसका कैसे लेंथ फाइंड आउट करेंगे हम? तो देखो ये जो स्पाइरल शेप होता है ना, कुछ इस तरीके से होता है, इस तरीके से होता है। तो इसे हमें क्या करना है, इसे स्ट्रेट में प्रोजेक्ट कर लेना है, स्ट्रेट लाइन में प्रोजेक्ट कर लेना है और इसकी लेंथ फाइंड आउट कर लेना है। स्ट्रेट लेंथ जो है उसका तो आप लेंथ फाइंड आउट कर सकते हो ना। ठीक ठीक, तो आईआरसी ने यही कहा है कि कोई जो स्पाइरल शेप है हमारी ट्रांजिशन कर्व की, उसका आप प्रोजेक्शन ले लो और उसकी लेंथ फाइंड आउट कर लो। ठीक, ओके। देखो यहाँ पर मैंने एक इमेज डाल रखी है जो ट्रांजिशन कर्व दिखाता है। ये देखो यहाँ से ये ट्रांजिशन कर्व स्टार्ट हुआ इस तरीके से, फिर यहाँ से ये कर्व स्टार्ट हो गया। ओके, तो ये ट्रांजिशन कर्व है। ठीक, यहाँ से ये देखो सुपर एलिवेशन इंक्रीज करते करते ऐसे जा रहा है, है ना। ठीक, तो ये हो गया ट्रांजिशन कर्व। अब बात करते हैं डिजाइन ऑफ ट्रांजिशन कर्व की। क्लियर? तो design of transition curve, डिजाइन में क्या करना है, length of the transition curve हमें फाइंड आउट करना है। तो जो length of the transition curve है ये तीन क्राइटेरिया के बेस पर कैलकुलेट की जाती है। तो सबसे फर्स्ट क्राइटेरिया हम यहाँ पर देखेंगे, which is length of the transition curve based on rate of change of centrifugal acceleration. किसके बेस पर? Rate of change of centrifugal acceleration. Okay, rate of change of centrifugal acceleration के बेस पर ट्रांजिशन कर्व की लेंथ फाइंड आउट करनी है। Let us consider कि ये हमारी कोई ट्रांजिशन कर्व है, ओके, बट हमें इस कर्व का लेंथ नहीं फाइंड आउट करना है। आईआरसी क्या कहता है कि कर्व की लेंथ फाइंड आउट नहीं करना है, करना है उसका प्रोजेक्शन। उसका प्रोजेक्शन ये है, ठीक, ये है initial point of the transition curve और ये है final point of the transition curve. इस इनिशियल पॉइंट पर जब ट्रांजिशन कर्व हम प्रोवाइड कर रहे थे, ट्रांजिशन कर्व कब प्रोवाइड करते हैं? In between the straight road and the circular curve. तो यहाँ पर तो स्ट्रेट रोड होगी ना, तो स्ट्रेट रोड के इस पॉइंट पर रेडियस कितना होगा? रेडियस होगा इनफाइनाइट। क्लियर? और जब यहाँ पर आओगे तो इससे आगे तो सर्कुलर कर्व होगा, तो यहाँ पर रेडियस कितना होगा? वो होगा आर। क्लियर? ठीक। अब मैं बात करूं कि एक्सेलरेशन कितना होगा। सेंट्रीफ्यूगल जो एक्सेलरेशन है वो होता है v² by are. ठीक, तो इस पॉइंट पर सेंट्रीफ्यूगल एक्सेलरेशन कितना होगा? वो होगा 0। तो initial centrifugal acceleration at this point is 0, but अगर फाइनल की बात करूं तो वो होगा ए फाइनल, जो centrifugal acceleration at final point और the end point of the transition curve वो कितना होगा? v² divided by r के बराबर। ठीक, अब मैं बात करता हूं rate of change of centrifugal acceleration की। इसको हम L मान लेते हैं। Let us consider the length of the transition curve is L, वही हमें फाइंड आउट करना है। ठीक, rate of change of centrifugal acceleration क्या होता है? It is denoted by c is equal to initial centrifugal acceleration. Change बताना है, रेट मतलब चेंज, किसके रिस्पेक्ट में? टाइम के रिस्पेक्ट में। तो ये क्या होगा? A initial, that is centrifugal acceleration, initial centrifugal acceleration minus final centrifugal acceleration. Okay, ठीक, या इसे आप ऐसे भी लिख सकते हो, एक मिनट, इसको इस तरीके से फाइनल चेंज निकालना है ना, तो final centrifugal acceleration minus initial centrifugal acceleration divided by time. Final कितना है, v square by r, so this is v square by r। Initial कितना है, 0 divided by time t। Okay, तो इसे मैं लिख सकता हूं this is v square divided by r t। Clear? इस t को इधर लेके चले जाओ, ये होगा t is equals to v square upon r into c। ये c क्या है, ये है rate of change of centrifugal acceleration. Its unit is rate of change of centrifugal acceleration है, तो ये होगा metre square per second per second, इसका यूनिट होता है। ओके, ठीक। ये c कैसे कैलकुलेट करना है, ये c calculate करना है, एक फॉर्मूला है इसका 80 डिवाइडेड बाय जो IRC ने दे रखा है 80 upon 75 plus v in kmph। इसकी हेल्प से हमें rate of change of centrifugal acceleration मिल जाएगा। क्लियर है? ठीक। ये जो c है ये ट्रांजिशन कर्व के लिए वेरी करता है 0.5 to 0.8 metre square per second, sorry metre, हाँ metre square per second per second. Okay, तो इसकी वैल्यू 0.5 से 0.8 तक वेरी करती है। अगर आपकी यहाँ से आप centrifugal rate of change of centrifugal acceleration जब फाइंड आउट करोगे उसकी वैल्यू अगर 0.4 आती है तो आप लोगों को 0.5 ही लेना है। क्लियर? 0.5 से कम नहीं चाहिए और 0.8 से ज्यादा नहीं चाहिए। अगर मान लो कि 0.95 आती है फिर भी आपको 0.8 ही लेना है। ठीक, ओके। बट हमें कैलकुलेट क्या करना है, लेंथ। तो यहाँ पर c हमने कैलकुलेट कर लिया। अब t क्या है, टाइम। कौन सा टाइम, जो इनिशियल पॉइंट से फाइनल पॉइंट तक जाने में लगा है वो टाइम। अगर लेंथ L है और स्पीड v है व्हीकल की, तो मैं यहाँ से लेंथ फाइंड आउट कर सकता हूँ। क्या होता है, distance is equal to speed into time होता है, that means L is equal to v into time होगा। तो मैं t is equal to लिख सकता हूँ, this is L by v। Clear? तो यहाँ पर पुट कर दो, this is L by v is equal to v square upon r into c। तो यहाँ से ये आ जाएगा L is equal to v cube divided by r into c। तो लेंथ ऑफ ट्रांजिशन कर्व क्या हो जाएगा, इसे मुझे मीटर पर सेकंड में करना है v को, तो उसे मैं 0.278 v whole cube divided by CR। ठीक, तो ये हो गया हमारा length of the transition curve which is generally based on rate of change of centrifugal acceleration।
ये इस क्राइटेरिया के अकॉर्डिंग हो गया। ठीक ठीक। अब नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट क्राइटेरिया क्या है। नेक्स्ट क्राइटेरिया है based on rate of introduction of the super elevation. Next criteria देखते हैं, based on rate of introduction of super elevation, rate of introduction of super elevation. जैसे कि मैंने बताया था, ऑब्जेक्टिव जब बता रहा था मैं ट्रांजिशन कर्व के, तब मैंने बताया था कि जो रेडियस के साथ वेरी करता है, एलिवेशन जो होता है वो रेडियस के साथ वेरी करता है, मतलब इनवर्सली वेरी करता है, है ना। तो जो ट्रांजिशन कर्व होता है, देखो यहाँ पर मैं बताता हूँ, यहाँ पर बताया था मैंने, ये पॉइंट है, इस पॉइंट पर रेडियस क्या है, इनफाइनाइट है, तो यहाँ पर जो सुपर एलिवेशन होगा वो मिनिमम होगा। जैसे जैसे आप आगे बढ़ोगे वैसे वैसे रेडियस कम होगी और जो सुपर एलिवेशन है वो इंक्रीज होगी। बट आईआरसी क्या कहता है कि वो कांस्टेंट रेट से इंक्रीज होना चाहिए। किस रेट से? कांस्टेंट रेट से। ग्रेजुअली तो इंक्रीज होगी ही होगी, बट आईआरसी कहता है कि वो कुछ रेट से इंक्रीज होगी और वो रेट क्या है, कांस्टेंट रेट होगा। ठीक। और आईआरसी ने कहा कि वो किस रेट से इंक्रीज होनी चाहिए, 1/n rate से वो इंक्रीज होनी चाहिए। क्या इंक्रीज होनी चाहिए? Super elevation. जो आप लोग ट्रांजिशन कर्व में सुपर एलिवेशन प्रोवाइड कर रहे हो उसका रेट जो होगा वो n/n के बराबर होगा। इस रेट से वो इंक्रीज होना चाहिए। ठीक। आईआरसी ने और आगे भी बताया कि जो ये n है, ये n depend करेगा नेचर ऑफ टेरेन पर। ठीक। तो फॉर डिफरेंट डिफरेंट टेरेन इस n की वैल्यू आईआरसी ने दे रखी है। तो सबसे पहले अगर मैं प्लेन एंड रोलिंग टेरेन की बात करूं, प्लेन एंड रोलिंग टेरेन, तो इसके लिए जो n की वैल्यू होगी वो होगी 150। ठीक है। अगर हिली एरिया की बात करूं तो हिली एरिया के लिए जो n होगा वो होगा 60। ठीक। अगर बिल्टअप रीजन की बात करूं, बिल्ट अप रीजन, जो बिल्टअप एरियाज होते हैं उनकी अगर बात करूं तो वहां पर n जो होगा वो होगा 100। That is rate of introduction of the super elevation. Clear? ठीक। ये हमारी जो प्रोजेक्टेड ट्रांजिशन कर्व है ये होगी, और इसके अलावा ही एलिवेशन क्या होगा, इंक्रीज होगा। तो ये कुछ इस तरीके से होगा।
क्लियर है ना? इस तरीके से उसको इंक्रीज करना है। तो उसके आगे इस ट्रांजिशन कर्व के आगे क्या है, सर्कुलर कर्व है। और सर्कुलर कर्व के लिए हमने क्या करा है, सुपर एलिवेशन कैलकुलेट कर रखा है। तो जब मैं इस पॉइंट पर आऊंगा, एंड पॉइंट पर आऊंगा ट्रांजिशन कर्व के, तो वहां पर मेरी सुपर एलिवेशन किसके बराबर होनी चाहिए, जो मैंने सर्कुलर कर्व के लिए कैलकुलेट कर रखी है उसके बराबर। ठीक। और आईआरसी ने क्या बोला है कि 1/n rate से उसे इंक्रीज करना है। तो मैं यहाँ पर एक सेक्शन ले लूं, यहाँ पर देखो, यहाँ पर देखो, किसी इंटरवल पर मैं एक सेक्शन ले लेता हूं, तो उस सेक्शन पर जो रेट होगा सुपर एलिवेशन का वो क्या होगा, 1 इन n ही होगा, 1 इन n always. इस कांस्टेंट रेट से सुपर एलिवेशन को इंक्रीज करना है, ये आईआरसी ने बोल रखा है। ठीक ठीक। अगर मैं इस सेक्शन 1 पर मानूं, ये मेरा सेक्शन 1 है, उसका लेंथ है L1, okay, और इस ट्रांजिशन कर्व का लेंथ है L, और ये जो राइज हुआ है वो है X। ठीक ठीक। तो यहां से मैं ये कह सकता हूं कि जो 1 इन n हुआ है, ये मान लेते हैं x1, okay, वो किसके बराबर होगा, इस x section पर, ये जो फर्स्ट सेक्शन हमने लिया है वो होगा x1 divided by L1, ये किसके बराबर होगा, x divided by L, है ना। कांस्टेंट रेट से इंक्रीज हो रहा है तो हम ये कह सकते हैं ना कि x by L जो होगा वो 1 बाय n के बराबर होगा। तो यहां से मैं length of the transition curve find out कर सकता हूं। This L is equal to कितना हो जाएगा, n into x, है ना। L आपको पता है, x पता नहीं है। ठीक। अब x कैसे कैलकुलेट करना है ये मैंने बता रखा है। कब बताया था, लास्ट लेक्चर आप लोगों को याद होगा कि हमने जब सुपर एलिवेशन प्रोवाइड करना था तब रोटेशन किया था सरफेस का, तब मैंने बताया था। ठीक। तो वहां से मैंने for inner edge rotation generally हम प्रीफर करते हैं, ये मैंने बताया था। तो वहां से जो हमारी वैल्यूज आई थी x की, वो आई थी w into E। ये w क्या थी, ये विड्थ ऑफ the road थी। बट यहां पर हमने सिर्फ सिंगल एक ही विड्थ, वहां पर जो एक्स्ट्रा वाइडनिंग है वो हमने कंसिडर नहीं करा था। बट ये भी क्या है, ये जो डिजाइन कर रहे हैं हम, ये भी एक कर्व है, तो इस कर्व पर हमें एक्स्ट्रा वाइडनिंग प्रोवाइड करनी होती है। तो ये जो विड्थ होगा वो विड्थ क्या होगा, width of actual road plus extra widening, total extra widening, ये भी तो होगा ना। तो मैं कह सकता हूं जो x आएगा हमारा वो आएगा W जो लेन का होगा, जो विड्थ ऑफ the road होगा वो plus extra widening, total extra widening, that means combination of mechanical widening plus psychological widening into E होगा। तो यहां से हमें x मिल जाएगा। क्लियर, ये क्लियर हो गया x कैसे कैलकुलेट करा है। जब मैंने इनर एज रोटेशन और सेंट्रल लाइन रोटेशन बता रहा था, तब मैंने सिर्फ इस रोड के विड्थ को ही कंसिडर किया था, मैंने एक्स्ट्रा वाइडनिंग कंसिडर नहीं की थी। बट अगर हम कर्व की डिजाइन कर रहे हैं, ये जो है हमारी ये ट्रांजिशन कर्व है, तो इस कर्व पर हमें प्रोवाइड करना होता है एक्स्ट्रा वाइडनिंग, तो उसका भी तो विड्थ आएगा ना, ठीक। तो वही विड्थ मैंने यहाँ पर कंसिडर करा है और x की वैल्यू मैं यहाँ से फाइंड आउट कर लूंगा, ठीक। अब मैं x की वैल्यू इसमें पुट कर देता हूँ, तो वो आ जाएगा n into W plus EX extra widening into E, ठीक। तो यहां से मुझे length of the transition curve मिल जाएगा, which is generally based on rate of introduction of the super elevation. ये जो length of the transition curve मिली है ये किस क्राइटेरिया के करस्पॉन्डिंग मिली है, rate of introduction of the super elevation. देखते हैं थर्ड क्राइटेरिया। थर्ड क्राइटेरिया क्या है? कुछ नहीं है, आईआरसी ने इंपेरिकल फॉर्मूला दे रखा है। जो आईआरसी है उन्होंने कुछ इंपेरिकल फॉर्मूला दे रखे हैं फॉर डिफरेंट डिफरेंट टेरेन, उसके करस्पॉन्डिंग हम length of the transition curve find out कर सकते हैं, ठीक। तो यहां पर मैं लिख देता हूं based on empirical formula. Empirical का स्पेलिंग क्या होता है? I think यही होता है, बेस्ड ऑन इंपेरिकल फॉर्मूला। आप जब देख लेना, इंटरव्यू में पूछेगा इंपेरिकल क्या है, इंपेरिकल की स्पेलिंग क्या है, तो पता होना चाहिए। I hope कि यही है, ठीक। तो थर्ड क्राइटेरिया है based on empirical formula by IRC। IRC ने दे रखा है, इंडियन रोड कांग्रेस, ठीक। तो डिफरेंट डिफरेंट टेरेन, हमारे पास दो ही टेरेन है, एक है plain and rolling terrain, plain and rolling terrain. तो इसके लिए जो उन्होंने फॉर्मूला दे रखा है length of the transition curve वो है 2.7 V in kmph whole square, whole नहीं V का स्क्वायर डिवाइडेड बाय R, ठीक। यहां से length of the transition curve आप कैलकुलेट कर सकते हो अगर क्वेश्चन में दिया हो कि प्लेन एंड रोलिंग टेरेन है, ठीक। अगर ऐसे दे दिया हेली टेरेन, तो हेली रीजन के लिए जो होता है वो होता है L is equals to V square divided by R, ठीक। तो ये हो गए इंपेरिकल फॉर्मूलाज। देखो जब 1 मार्क क्वेश्चन या 2 मार्क क्वेश्चन आएगा, ओके, उसमें दिया हुआ रहेगा कि प्लेन एंड रोलिंग टेरेन है, तो आप लोगों को वो जो हमने दो क्राइटेरिया देखे हैं इससे पहले, वो आप लोगों को सबसे पहले वो उससे कैलकुलेट नहीं करना है, सबसे पहले कैलकुलेट करना है प्लेन एंड रोलिंग टेरेन, जो इंपेरिकल फॉर्मूला दे रखा है आईआरसी ने, उसके हेल्प से कैलकुलेट कर लेना है। आप लोग वो कैलकुलेट करते रहोगे, उनकी हेल्प से कैलकुलेट करते रहोगे तो पूरा एग्जाम खत्म हो जाएगा आप लोगों का, बहुत ज्यादा टाइम लगेगा।
तो क्या करना है, gate में अगर क्वेश्चन आता है तो सबसे पहले इंपेरिकल फॉर्मूला से चेक कर लेना है, ठीक। उसके बाद अगर क्वेश्चन में पर्टिकुलरली दिया गया है कि based on rate of introduction of super elevation से फाइंड आउट करना है तो उसी से करना। अगर कुछ भी नहीं दिया है तो फिर तीनों, बट प्रीफर इसे ही करना है, सबसे पहले इसे चेक कर लेना है, ठीक। फिर बाद में उन दोनों से कैलकुलेट करना है और जो maximum length of the transition curve आएगी, मैं क्या बोल रहा हूं ध्यान देना, जो maximum length of the transition curve आएगी वही हमारा आंसर होगा। तीनों क्राइटेरिया की हेल्प से हमें length of transition find out करना है और length of the transition curve जो होगा वो हमारा मैक्सिमम होगा out of the three. Clear, समझ में आया? ठीक, तो ये होता है लेंथ ऑफ ट्रांजिशन कर्व की डिजाइन। I hope कि आप लोगों को ये समझ में आया होगा कि कैसे प्रोवाइड करना है और ट्रांजिशन कर्व की जो आइडियल शेप होती है, जो प्रीफरेबल शेप होती है, वो होती है स्पाइरल शेप, और उसके ऑब्जेक्टिव्स क्या है ये भी मैंने बता दिया है। ठीक, इस लेक्चर को मैं यहीं रोकता हूं और नेक्स्ट पार्ट में हम देखेंगे अलाइनमेंट्स, जो हॉरिजॉन्टल अलाइनमेंट्स है, वर्टिकल अलाइनमेंट है, उनके डिजाइन देखेंगे, horizontal curves and vertical curves. Okay, ठीक, तो बेसिकली हम नेक्स्ट लेक्चर में देखेंगे वर्टिकल कर्व्स, जो समिट कर्व है, वैली कर्व है, उनका डिजाइन कैसे करते हैं, ये सारी चीज हम अगले लेक्चर में देखेंगे। तब तक के लिए आप रिवाइज करते रहिए, पढ़ाई करते रहिए, ठीक है। Thank you for watching. Thank you.